हेलो बच्चो क्या हाल चाल एंड वेलकम तो गाइस आज का जो वीडियो बना रहा हूं मैं अभी अभी जैसे कि आप लोगों ने कुछ दिन पहले लास्ट संडे नीट दिया हुगा एंड नीट एक्जैम जैसा मेरे सुनने में आया कि बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं बाइलोजी की लैंगविच बहुत कॉंप्लिकेट थी केमेस्ट्री तफ आया था फिसिक्स ठीक ठीक था एंड लोग ऐसा बोल रहे हैं कि अगर इस बार आप लोग 550 के उपर स्कोर कर ले अब यहां से दो रास्ते खुलते हैं गाईस पहला रास्ता कुईट कर दें छोड़ दें और हार जाएं इस कैटेग्री में मैं उन बच्चों को नहीं बोल रहा हूं उन बच्चों के बारे में नहीं बोल रहा हूं जो आप फॉर्दर नीट की प्रिपरेशन ना करते हुए किसी कॉलेज में एड्मिर्शन ले रहे हैं मैं आप उन बच्चों की बात कर रहा हूं जिन्होंने अपने मन में यह वर्ड आए कुट बैठा लिया है कियार मुझसे नहीं होगा गाईस देखो कोई भी ऐसी चीज जो आप लोगोंने सोची हो और वो आप अचीव ना कर सको ऐसा कुछ भी नहीं है हर चीज दुनिया में अचीवेबल होती है लेकिन अगर आपने आज आपका एक एक खराब जाने के बाद यह सोच लिया है कियार मुझसे तो हो नहीं पाएगा तो यह एक बहुत बड़ा ड्रॉब है कि ऐसे बच्चों के लिए यहां पर में एक बात आप बोलना चाहूंगा गाईज इस दुनिया में इस अपने भारत में अपने आज पास एपा तरह नजरे घुमा के देखो ऐसे कई लोग होंगे जो डॉक्टर नहीं है क्या सच में डॉक्टर होना ही लाइफ का सल्यूशन है कुछ बच्चे बोलेंगे सर हमने एक साल का ड करता है कि हम लोग इस वर्ड को कुट को अपने दिमाग में बैठा ले और खुद को लूदर समझ ने लग जाए नहीं यह में नहीं चाहता तो गाईस अगर आप लोग फर्दर नीड का प्रेप्रेशन नहीं करते हैं तो जैसा मैंने आपसे बोला आप यह वर्ड कुट बि देखेंगे तुमारे सामने बहुत बड़ा एक्जेम्पल में भी खड़ा हूँ मैंने भी अपने लाइफ में मेडिकल एंट्रेंस एक्जाम की तैयारी की थी फर्स्ट अटेम्ट में मेरा नहीं हुआ एंड मैंने प्लैन भी यानि फर्मेशी लुई आप्ट किया के एंड मेरे साथ में और भी बहुत साखें बच्चे हैं बहुत सारे क्लासमेट्स थे मेरे जिनौ ense ने रही हले की तरफ नबबद की तरफ चले गाहें और एक्सिलेंट काम कर रहें में menGe साथ में जो डॉक्टर बन रहे ना आज वो डॉक्टर बन के बिचारे घिस रहे हैं सतर सतर हजार 8080 रूपे 90 रूपे के लिए वो दिन राद मेहनत कर रहे हैं दिन राद दवाईयां गोलियां यह सब कि अच्छी लाइफ है कोई जाधा लोड नहीं है कम स्ट्रेस के साथ बढ़ियां मजे कर रहे हैं लेकिन वह लोगों की लाइफ में स्ट्रेस जाद है तो मुझे तो यह लगता है कि डॉक्टर नहीं बन के हम लोगों ने अच्छा किया तो तो guys हमेशे एक बात ध्यान रखना कि doctor अगर आप लोग नहीं भी बन पा रहे होना तो it's not a big deal अब हम बात करते हैं उन students के बारे में जिनका अभी exam शायद अच्छा नहीं गया और अब लोग mental dilemma में कि हम लोग क्या करें तो guys एक बात मैं आपको बताता हूँ कि जब तक आपके अंदर confidence नहीं आएगा तब तक आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो अब हम लोग यहाँ पर उन students के बारे में मैं बात करने वाला हूँ कि अगर आप लोगों का paper अच्छा नहीं गया तो अब हम लोग क्या करें तो वो सारे students एक दो दिन अभी और शांती से बैठें अपने paper को analyze करें अपने level को analyze करें कि यार हम लोग 720 में से कितने number लेकर आ सकते हैं क्या भी हम लोग 300 number पर हैं क्या भी हम लोग 200 number से guys 200 से नीचे वालों की बात में नहीं करूँगा क्योंकि फिर आपके लिए एक साल का drop लेकर अपने score को बढ़ाना उतना शायद ना आ पाए लेकिन मैं बिल्कुल 100% नहीं बोल रहा हूँ तो अगर आपका score 200 तक है तो guys I must say you should give a try अगर आप 200-300 के बीच में भी हो तो I think you should give a try आप पहले खुद पर confidence लेकर आओ अपने आपका confidence gain करो बोलो खुद से कि मैं कर सकता हूँ मैं करूँगा मैं करके रहूँगा अभी 2023 NEET आने वाली है आज से मेरे पास में एक साल है मैं master plan बनाऊँगा और इस plan के तहत मैं NEET clear करूँगा NEET clear करना कोई बड़ी बात नहीं है इस बार का paper tough आया बनता है दो साल का जो भड़ास थी ना वो NTA ने निकाल दी covid time period की भड़ास इस बार निकाल दी तो अब हो सकता है कि अगले साल का paper का level इसी level का हो ये level अच्छा था तो हम इसी level की पढ़ाई करेंगे हमारे साथ में वैसे भी covid वगरा के बहुत सारे cases हुए है तो हम लोग शायद अच्छा नहीं पढ़ पाएंगे let's give us a try और guys यही try मैं भी gravity circle पर आप लोगों के साथ करूँगा gravity circle पर जैसा आपने देखा होगा कि अब इस साल जो हम लोग जुगनू बैच और जैगवार बैच चला रहे हैं ये दोनों बैच पर मैं यूट्यूब पर ही इसी channel पर free of cost बहुत awesome तरीके के lectures upload कर रहा हूँ and साथ साथ हम questions भी कर रहे हैं आप लोगों के लिए और भी बहुत सारी चीज़े in development हैं और मैं आपके लिए biology का भी arrangement कर रहा हूँ उन चीज़ों मैं भी lectures का तो नहीं promise कर रहा हूँ chemistry के lectures आ रहे हैं chemistry के questions कर रहे हैं और chemistry का आपके लिए बहुत कुछ और भी चीज़े preparation में चल रही है और biology की भी चल रही है तो guys अगर आप लोग ग्रेविटी सरकल मेंबर हो इस channel के अगर आप member हो तो मैं आप लोगों के साथ हूँ आपकी नीट के preparation में तो guys घवराना नहीं ह मेरे जैसे और भी कई educators, teachers आप लोगों के साथ में लगे हैं तो हार मानने की जरुवत नहीं है अपनी मंजिल जो आपकी मंजिल है उसको अपने दिमाग में बैठा लो और बस आपको अगले एक साल तक जैसे अरजुन को मचली की आँख ही दिखाई दे रही थी वैसे आपक से दो रास्ते चूस करो या तो आज अभी इसी वक्त अपने mind में बैठा लो कि मैं अगले साल नीट क्रैक करूँगा और मैं कल से ही उसकी पढ़ाई में जुट जाओंगा आज थोड़ा सा अपने आपको और समय दूँगा और कल से पढ़ाई में जुट जाओंगा और कु इसी भी टाइप की चिंता मत करो इस दुनिया में इतने सारे कोर्सेज हैं बायलोजी स्टूडेंट्स के लिए जिसकी हद नहीं है और वो सारे कोर्सेज आप लोगों के लिए डैम गुड है तो मैं अभी इनेक्स्ट वीडियो इस चैनल पर उनी स्टूडेंट्स को टारग लगने वाले हैं तो आप लोग अपनी प्रेप्रेशन में जुट जाना कल से अगले साल नीट 2023 में आप लोगों को मेरी बात याद आएगी कि यार उस समयम रत्यूंजय सर की बात सुन ली और हम लोगों ने नीट की तैयारी शुरू कर दी और आज हम लोग फोड के निकले हैं डॉक्टर बनने की रहा पर निकले दो गाइस डिसार्टन होने की जरूवत नहीं है जो हो गया सो हो गया हर एक्जाम लाइफ में कुछ सिखाती है तो आई विश आल दे वेरी बेस्ट उन सभी सुडेंट को जिन्हों ने इस बार नीट 2022 दिया जो लोग प्लान बी के ल ऑगी ग्रैविटी सरकल पर तो अलरेडी केमिस्ट्री की शुरूवात हो चुकी है आपकी नीट के पहले ही दो दो तीन तीन चैप्टर अपलोड किये जा चुके हैं क्वेस्टन उनके प्राक्टिस मोड में आप लोग ग्रैविटी से केमिस्ट्री पढ़ना तो शूरू कर प्राइगा